अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? मैं हूं इरम और आप देख रहे हैं foodzluv. आज हम आपके साथ एक बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही आसान chicken curry की रेसिपी शेयर कर रहे हैं। अगर आप कुकिंग में नए हैं और अभी खाना बनाना सीख ही रहे हैं, तब भी आप इसको बहुत आसानी से बना लेंगे और ये इतनी मज़े की बनकर तैयार होगी कि घर के सभी लोग आपकी तारीफ़ किए बिना नहीं रह पाएंगे। तो सबसे पहले हमने यहाँ ऑयल को गर्म कर लिया है। ये five to six tablespoon oil है। अब फोर मीडियम साइज़ की अनियंस जिनको हमने रफली स्लाइस किया है, उनको हम इस ऑयल में फ्राई करेंगे जब तक कि ये लाइट ब्राउन नहीं हो जाती। और फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। प्याज को कंटिन्यूसली चलाते हुए फ्राई करेंगे ताकि जो प्याज है वो कहीं से बहुत ज़्यादा लाइट और कहीं से बहुत ज़्यादा डार्क ना हो। बस इसमें अच्छा सा कलर आने तक हमें फ्राई करना है और उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे वन के जी chicken. अब प्याज के साथ हम इस chicken को तब तक स्टर फ्राई करेंगे जब तक कि इसका कलर पूरी तरह से वाइट नहीं हो जाता। अब chicken का कलर पूरी तरह से चेंज हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे one tablespoon of ginger garlic paste. हमने एक बड़ा चम्मच भरकर जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है। आधा चम्मच से थोड़ा कम इसमें हल्दी पाउडर भी ऐड करेंगे। अब फ्लेम को हाई कर लेंगे और फुल फ्लेम पर इसको तकरीबन चार पाँच मिनट के लिए और फ्राई कर लेंगे या तब तक फ्राई कर लेंगे जब तक कि इसमें से जिंजर गार्लिक की रॉ स्मेल नहीं चली जाती। हल्दी को इस तरह स्टार्टिंग में डालने से क्या होता है कि जो chicken curry का कलर है वो बहुत अच्छा आता है और हल्दी बहुत अच्छे से भुन भी जाती है। अब इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। मैंने वन एंड हाफ टी स्पून डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लीजिएगा। व्यूअर्स, अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो आप फ्री में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी यूट्यूब फैमिली का एक हिस्सा बन सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आप नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि यूट्यूब की तरफ से हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ्री में मिल सके। इससे हमारी आने वाली कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं होगी। करीब चार पाँच मिनट हो गए हैं chicken को लहसुन अदरक के साथ फ्राई होते हुए। अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन बड़े साइज़ के टमाटर जिनको हमने रफली चॉप कर लिया है और तीन चार हरी मिर्चें हैं जिनको हमने बड़े बड़े पीसेस में कट किया है। अब वन टेबल स्पून भरकर मैंने इसमें कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाला है। इसमें तीखापन बहुत कम होता है लेकिन इससे ग्रेवी का कलर बहुत अच्छा आता है। आप रेगुलर रेड चिली पाउडर डालें तो थोड़ा कम डालिएगा या फिर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लीजिएगा। सभी चीज़ों को एक बार मिक्स कर लेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि chicken जले नहीं, क्योंकि अब हम इसको गलाने के लिए रखेंगे। तो मैंने करीब साठ से सत्तर एम एल पानी डाला है। एक बार फिर से इसको चला देंगे और ढक्कन से कवर करके इसको एक बार फुल फ्लेम पर एक बॉयल आने तक पका लेंगे। हरी मिर्च को इस तरह से बड़े बड़े पीसेस में डालने से क्या होता है कि ये पीसेस देखने में भी अच्छे लगते हैं और जो करी की स्पाइसीनेस है वो बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ती है, लेकिन जो हरी मिर्च का फ्लेवर है वो अच्छी तरह से इस करी के अंदर आ जाता है। उसके बाद फिर आपकी मर्ज़ी है, घर में जो लोग ज़्यादा स्पाइसी खाना चाहते हैं वो इन हरी मिर्च को खा सकते हैं और जो लोग ज़्यादा तीखा खाना पसंद नहीं करते हैं वो इनको साइड कर दें। तो फुल फ्लेम पर पकते हुए chicken में अच्छी तरह से बॉयल आने लगा है तो एक बार हम इसको चला देते हैं। अब हम गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे और इसको ढक्कन से कवर करके तब तक पका लेंगे जब तक कि कम्प्लीटली गल नहीं जाता। बीच में हम ढक्कन हटाकर इसको एक दो बार ओकेजनली चलाएंगे भी और चेक भी करेंगे कि chicken टेंडर हुआ है कि नहीं। अब यहाँ एक बोल में ले रही हूँ मैं तीन बड़े चम्मच भरकर दही। ये दही एकदम फ्रेश है, न ज़्यादा खट्टा है और न ज़्यादा मीठा।
और इसी के साथ मैं मिक्स कर रही हूँ one tablespoon of chicken masala powder. ये आपको मार्केट में रेडीमेड भी मिल जाएगा, लेकिन अगर आप इसको घर में बनाना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट्स करके बताइएगा, तो इंशाअल्लाह इसकी रेसिपी भी मैं आपके लिए जल्दी ही अपलोड कर दूँगी। तो चैनल पर बने रहें और नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आप उसको फ़ौरन देख पाएँ। अब दही और chicken मसाले का मिक्सचर हमने इसमें ऐड कर दिया है, एक बार अच्छी तरह मिला भी दिया है। अब हम ढक्कन से कवर करके इसको तब तक पकाएंगे जब तक ये कम्प्लीटली गल नहीं जाता। chicken को हमने ढक्कन हटाकर एक दो बार चलाया और चेक भी किया है। chicken हमारा कम्प्लीटली गल गया है। अब हम इसका ढक्कन हटा देंगे और इसको फुल फ्लेम पर हम तब तक भून लेंगे जब तक कि chicken में से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता और मसाला अच्छी तरह से chicken पीसेस के ऊपर लिपट नहीं जाता। chicken बहुत अच्छे से भुन गया है। अब टाइम है इसमें करी लगाने का, तो मैंने 200 ml ऑफ वाटर इसमें ऐड कर दिया है। अब ढक्कन से कवर करेंगे और फुल फ्लेम पर इसमें एक बॉयल आने तक पकाएंगे ताकि जो पानी का कच्चापन है वो निकल जाए। Chicken curry में बॉयल आने के बाद गैस की फ्लेम को मैंने एकदम धीमा कर दिया था और बिल्कुल धीमी आंच पर मैंने इसको एक दो मिनट के लिए सिम पर पकाया है। अब देखिए हमारी जो करी है इसका ऑयल कितनी अच्छी तरह से सरफेस के ऊपर आ गया है। हम गैस को ऑफ कर देते हैं और इसको गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। और इसी के साथ हमारी बेहद लजीज और शानदार chicken curry बनकर तैयार है। इसको गर्मा गर्म एंजॉय कीजिए। बस अब चलती हूँ, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।